Today I am here to announce about Nucleon consultancy program. ये प्रोग्राम है JEE और NEET की कोचिंग सेटअप के लिए। तो सबसे पहले हम ये जानते हैं कि ये प्रोग्राम किन के लिए हमने डिज़ाइन किया हुआ। तो ये प्रोग्राम है स्कूल के लिए, इंस्टीट्यूट के लिए या एंटरप्रेन्योर्स के लिए। तो सबसे पहले बात करते हैं स्कूल के लिए। तो करंट सिनारियो में कई स्कूल जो हैं, जो बड़े स्कूल हैं, वो अपने ही कैंपस में बच्चों को कोचिंग देना चाहते हैं। तो इसके लिए वो दो तरीके से जो है, दो तरीके का मॉडल रखते हैं। या तो वो अपने कैंपस में ही टीचर्स को हायर करते हैं और बच्चों को जो है एक्स्ट्रा जो है JEE और NEET की कोचिंग देते हैं, या फिर वो किसी बड़े इंस्टीट्यूट के साथ टाइप करके स्कूल इंटीग्रेटेड प्रोग्राम उनके कैंपस में स्टार्ट करते हैं। इन प्रोग्राम्स का फ़ायदा ये होता है कि बच्चे जो हैं वो स्कूल में उनकी रिटेंशन जो है वो बढ़ जाता है और उनके जो अच्छे बच्चे हैं वो टेंथ के बाद चूंकि दूसरे शहरों में बड़ी कोचिंगों में मूव करते हैं तो वो मूवमेंट जो है बच्चों का रुक जाता है। इससे रिजल्ट भी अच्छा होगा स्कूल का, इसके अलावा रेवेन्यू लॉसेस भी बच पाएंगे। तो करंट सिनारियो में स्कूल इस तरह की प्रैक्टिस करते हैं। ये कंसल्टेंसी प्रोग्राम जो है इसका ऑब्जेक्टिव मैं अभी डिफाइन करता हूँ। दूसरा जो है, अगर हम ये बोलें कि ये इसका ऑब्जेक्टिव क्या है कि इट इज़ कंप्लीट कंसल्टेंसी, ठीक है ना, इसको मैं फ्रेंचाइज नाम नहीं दे रहा हूँ। This is complete consultancy for setup of coaching of JEE and NEET in your campus, ठीक है। तो जैसा कि हम बात कर रहे थे कि यहाँ पे ये प्रोग्राम जो है वो किन के लिए है, स्कूल्स के लिए है। दूसरा हम बात करें इंस्टीट्यूट्स के लिए, तो जो छोटे शहर में कुछ ऐसे इंस्टीट्यूट है जो अच्छा कर रहे हैं, जिनका काफ़ी सालों का जो है नाम है उस शहर में, लेकिन अब बड़े कोचिंग जो है और एडटेक कंपनीज वो अपने सेंटर जो है छोटे-छोटे शहरों में डाल रहे हैं। इससे उन कोचिंग्स के सामने एक थ्रेट है, यानी कि उनके ऊपर दबाव है कि वो अपनी क्वालिटी को इम्प्रूव करें। तो अगर ऐसे इंस्टीट्यूट जो अपनी क्वालिटी को इम्प्रूव करना चाह रहे हैं, Kota मॉडल के हिसाब से अपनी कोचिंग को बनाना चाहते हैं, ये कंसल्टेंसी प्रोग्राम उनके लिए भी है। और तीसरा है एंटरप्रेन्योर्स। चूंकि एडटेक इंडस्ट्रीज बहुत तेज़ी से ग्रो कर रही है, ठीक है, और ये कोचिंग वाला सेगमेंट ऐसा है कि इसमें बहुत सारे लोग जो हैं वो नई कोचिंग स्टार्ट करना चाह रहे हैं। तो नए लोग जो कोचिंग स्टार्ट करने वाले हैं उनके लिए भी ये प्रोग्राम हमने डिज़ाइन किया हुआ है। तो ये प्रोग्राम जो है ये क्या है, ये कंप्लीट कंसल्टेंसी है कि आप अपना इंस्टीट्यूट सेटअप कर पाए। हम एक्चुअली ग्रुप ऑफ IITians है जिन्होंने Kota coaching में कई सालों तक काम किया है और हम लोगों को Kota का जो एकेडमिक करिकुलम है उसका पूरा आइडिया है, तो हम उसी एक्सपीरियंस को आपके साथ जो है शेयर करने वाले हैं इस प्रोग्राम के थ्रू।
अब सबसे पहले मैं ये डिफरेंस आपको बता दूं कि ये कंसल्टेंसी प्रोग्राम और फ्रेंचाइज प्रोग्राम में क्या अंतर है। तो फ्रेंचाइज जो प्रोग्राम होता है इसमें आपको किसी बड़े इंस्टीट्यूट के नाम से जो है फ्रेंचाइजी लेनी होती है और उनके हिसाब से जो है अपने स्कूल में या इंस्टीट्यूट में उसको चलाना होता है। तो फ्रेंचाइज मॉडल जो है उसमें ड्रॉबैक ये है कि बहुत ज़्यादा कॉस्ट उनकी रखी जाती है, तो एक बार में लमसम बहुत बड़ा अमाउंट पे करना पड़ता है। उसके अलावा अगर हम बात करें रेवेन्यू शेयरिंग की, तो फ्रेंचाइज मॉडल में पर स्टूडेंट जो भी रेवेन्यू आता है उसका कुछ शेयर आपको उस इंस्टीट्यूट को देना पड़ता है जिसकी आपने फ्रेंचाइज ली हुई है, ठीक है। और वहाँ पे लीगल बाउंडेशन बहुत सारी है। तो हमने इस मॉडल को बिल्कुल सिंपल कर दिया है कि अब हम इसको कंसल्टेंसी प्रोग्राम के नाम से रन कर रहे हैं। इसमें आपको लो कॉस्ट मॉडल है ये, और कोई रेवेन्यू आपके साथ जो है, जो भी रेवेन्यू आपको अर्न होता है उसका कोई शेयरिंग हमारे साथ नहीं करना पड़ेगा, there is no legal boundation. तो सबसे पहले तो जो है हम मैं बता दूं कि न्यूक्लियॉन आपको क्या-क्या सपोर्ट प्रोवाइड करने वाला है। तो सबसे पहले पहला सपोर्ट है सेटअप ऑफ कोचिंग। तो कोचिंग किस तरीके से सेटअप करना है उसके लिए जो है हम आपको पूरी गाइडलाइंस बताएंगे। करिकुलम डिजाइन, किस तरीके का एकेडमिक करिकुलम होना चाहिए उसके बारे में हम आपको गाइड करेंगे। और एक बार अगर आपने प्रोग्राम स्टार्ट कर दिया है तो उसका मॉनिटरिंग बहुत ज़रूरी है। तो एकेडमिक मॉनिटरिंग हम साथ के साथ जो है पूरे साल भर जो है वो एकेडमिक मॉनिटरिंग देंगे, ठीक है। अब ये मॉनिटरिंग कौन करेगा? ये हमारे IITians करेंगे जिन्होंने Kota में पढ़ाने का एक्सपीरियंस रखा हुआ है। एक्सपीरियंस जो है IITians इस प्रोग्राम में आपके मेंटर रहेंगे। तो इस प्रोग्राम में क्या-क्या चीज़ें शामिल है ये मैं आपको पॉइंट वाइज जो है बताता हूँ कि इसमें हम आपके लिए क्या-क्या करने वाले हैं। तो कोचिंग सेटअप के लिए जो सबसे पहला स्टेप है वो है रिक्रूटमेंट ऑफ फैकल्टीज। तो फैकल्टीज जो है ये एक रिक्रूट करना अपने आप में एक बहुत बड़ी समस्या है कि मतलब हम फैकल्टी जो है वो कैसे रिक्रूट करें, ठीक है। तो इसके लिए हम आपको मदद करने वाले हैं। हम हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से और दूसरे मीडियम से जो हमने टीचर्स का जो है डेटा कलेक्ट किया हुआ है, तो वहाँ से हम टीचर्स का इंटरव्यू लेकर, रिटन टेस्ट लेकर और आपके बजट के हिसाब से आपके टीचर्स को जो है हम आपके इंस्टीट्यूट में असाइन करेंगे। तो रिक्रूटमेंट वाला जो प्रोसेस है ये पूरी तरीके से हमारे द्वारा किया जाएगा और हम इसमें इंश्योर करेंगे कि अच्छे लोग ही आपके इंस्टीट्यूट में पहुंचे। तो उसके लिए हमें इंटरव्यू लेना पड़ेगा, उनका रिटर्न लेना पड़ेगा, Kota में आके उनका डेमो करवाया जाएगा फैकल्टीज के सामने। तो पहला हमारा स्टेप होगा रिक्रूटमेंट ऑफ गुड फैकल्टीज, ठीक है।
अगर बीच में कोई फैकल्टी चला जाता है आपका तो उसके लिए भी हम आपके लिए बैकअप जो है वो हमारा बैकअप जो डेटाबेस है उसके हिसाब से हम टीचर्स आपके लिए अरेंज करें। तो तकरीबन फ्रेंचाइज मॉडल में जो किया जाता है वही काम हम आपके लिए कर रहे हैं, लेकिन ये फ्रेंचाइज मॉडल के से डिफरेंट इसलिए है क्योंकि इसमें आपको कोई रेवेन्यू शेयर नहीं करना पड़ रहा और कोई बड़ी कॉस्ट जो है इसमें आपको बियर नहीं करनी पड़ेगी। ठीक है, चलिए दूसरा जो पॉइंट है वो है ट्रेनिंग ऑफ फैकल्टीज। फैकल्टीज हम कोशिश करेंगे कि एक्सपीरियंस फैकल्टीज ही आपके पास पहुंचे। उसके अलावा हम इन फैकल्टीज को जो है हमारे ट्रेनिंग वीडियोस प्रोवाइड कराएंगे ताकि अगर सब्जेक्ट में उन्हें अगर थोड़ी भी दिक्कत आ रही है तो वो इन वीडियोस को देख के अपने सब्जेक्ट को इम्प्रूव कर सके। तो ट्रेनिंग ऑफ फैकल्टी जो है वो हमारे अंडर रहेगा। हम उन फैकल्टीज़ को जो है टाइम टू टाइम जो है वो गाइड भी करेंगे कि उनको किस तरीके से पढ़ाना है। इसके बाद दूसरा पार्ट आता है हमारा अकेडमिक प्लानिंग। अकेडमिक प्लानिंग का मतलब ये है कि साल भर में कौन-कौन से कोर्स लॉन्च करने हैं, उनका टाइमिंग क्या होना चाहिए, पर क्लास ड्यूरेशन क्या होनी चाहिए और एक दिन में कितनी क्लासेस अप्रोप्रिएट है, वो सारी एकेडमिक प्लानिंग हमारे द्वारा की जाएगी। अकेडमिक प्लानिंग में जो मेन पार्ट आता है वो है कोर्स डिज़ाइन। तो जो कोर्स डिज़ाइन हम करेंगे उस कोर्स का डिज़ाइन किस तरीके से होना चाहिए, उसमें क्या-क्या सिलेबस कवर होगा, उसकी कितनी क्लासेस होगी, कितने टेस्ट होंगे, उनमें कौन सा मटेरियल जाएगा, ये सब उस कोर्स के अंदर डिज़ाइन किया जाएगा। तो बिल्कुल Kota मॉडल को फॉलो करते हुए हम कोर्सेज को डिज़ाइन करेंगे और आपके साथ जो है वो चीज़ शेयर करेंगे। अगली जो चीज़ आती है वो है स्टडी मटेरियल सपोर्ट। तो Kota coaching का जो मेन फीचर है वो है कि यहाँ पर डीपीपी और एक्सरसाइज शीट बच्चों को मिलती है। डीपीपी का मतलब होता है डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम, जिसमें हर टॉपिक को माइक्रो लेवल पर कट करके सब टॉपिक्स में डिवाइड करके उसके हिसाब से बच्चों को लेक्चर वाइज प्लान करके डेली प्रैक्टिस के लिए कुछ प्रॉब्लम्स दी जाती है। उसके अलावा एक्सरसाइज शीट में जो है आपको वन टू थ्री फोर इस लेवल के क्वेश्चंस मिलेंगे, जिसमें इजी लेवल क्वेश्चंस होंगे, मॉडरेट लेवल क्वेश्चंस होंगे और टफ लेवल के क्वेश्चंस होंगे। उसके साथ प्रीवियस ईयर्स के जो क्वेश्चन आ चुके हैं वो भी उसमें आपको मिलेंगे। तो ये एक्सरसाइज शीट और डीपीपी जो Kota में बच्चों को फॉलो करवाई जाती है वो ही एक्सरसाइज और शीट डीपीपी उसी लेवल का उसी सेट ऑफ क्वेश्चन के साथ हम आपके बच्चों को प्रोवाइड कराएंगे PDF में, ठीक है, जिन्हें आप प्रिंट करा के जो है वो बच्चों को दे सकते हैं। ये स्टडी मटेरियल वाइड लेबलिंग भी हो सकता है कि अगर आप इसमें अपने इंस्टीट्यूट का नाम चाह रहे हैं तो वो भी हम ऐड करवा के दे देंगे, अदरवाइज आप Nucleon Kota के नाम से इस मटेरियल को डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं। अगला जो फीचर आता है वो होता है कि टेस्टिंग जो है किस तरीके से की जाए बच्चों की। तो किसी भी कोर्स में बच्चा एनरोल होता है तो बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है कि टाइम टू टाइम उसका टेस्ट लिया जाए। तो टेस्ट हम दो तरीके से लेंगे, ऑफलाइन और ऑनलाइन। ऑफलाइन टेस्ट जो है वो प्रिपेयर करेंगे, जो टीचर हमने भेजे हुए हैं वो टीचर आपके बच्चों के लिए ऑफलाइन टेस्ट प्लान करेंगे according to their syllabus covered.
और ऑनलाइन टेस्ट हम लेंगे जिसमें Kota के क्वेश्चन बैंक को लेते हुए बेहतरीन लेवल के क्वेश्चंस हमने रखे हुए हैं और हमारे IITian एक्सपर्ट ने ये टेस्ट तैयार किए हुए हैं जिनमें मेजर टेस्ट भी है, माइनर टेस्ट भी है, यूनिट वाइज टेस्ट भी है। तो दोनों तरीके से टेस्ट हम जो है आपके बच्चों का प्लान करेंगे। ठीक। इसके बाद जो है बच्चों को देखने के लिए जो हमारे एच ओ डीज़ ने, जो IITian H O डीज़ ने हमारे लेक्चर तैयार किए हुए हैं Kota क्लासरूम में, वो रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर हमारी मोबाइल ऐप जो कि Nucleon Kota के नाम से है, इस मोबाइल ऐप में आपके बच्चों को यहाँ पे साथ में एक्सेस मिलने वाला है। तो जितने भी बच्चे आपके होंगे इररेस्पेक्टिव ऑफ द नंबर, उन सभी को हम रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर इस प्लान में प्रोवाइड कराएंगे जो वो देख सकते हैं, यानी कि वो ऑफलाइन क्लास भी करेंगे टीचर्स के द्वारा जो आपके सेंटर पे होंगे। उसके अलावा वो हमारे वीडियोस को भी ऐसे सपोर्ट यूज कर सकते हैं। अब इसके बाद हम बात करते हैं कोर्स मॉनिटरिंग। तो देखिए, कोर्स डिजाइन होने के बाद क्लासेस आप बच्चों की चालू हो गई है, लेकिन उसके साथ साथ उसकी मॉनिटरिंग भी बहुत ज़्यादा आवश्यक है। यानी कि कितने समय में कोर्स फिनिश होना चाहिए, किस यूनिट को कितना टाइम मिलना चाहिए, ये गाइडलाइन हम टीचर्स को देंगे ताकि उनका कोर्स डिले ना हो, ना बहुत जल्दी हो, ना बहुत लेट हो। तो with due time proper coverage के साथ सिलेबस फिनिश हो, ये कोर्स मॉनिटरिंग के अंदर आता है। और ये हमारे मेन सेंटर Kota से IITians के द्वारा जो है प्लानिंग बनाई जाएगी और टीचर्स के साथ शेयर की जाएगी और उसी हिसाब से वो सिलेबस वहाँ से ग्रो करेगा और उसका रिपोर्ट हम टीचर्स के द्वारा लेंगे ताकि उन्होंने जो कवर किया है हम उस पर पूरी तरीके से जो है उसको मॉनिटर कर पाए। तो कोर्स मॉनिटरिंग हमारे द्वारा की जाएगी। इसके अलावा जो है अगर हम बात करें तो एक फीडबैक सिस्टम जो है, अगर हम फीडबैक सिस्टम बात करें तो कोर्स मॉनिटरिंग के अलावा एक और चीज़ मैं बता दूं आपको कि कोर्स में एक बच्चों का फीडबैक लेना बहुत जरूरी है कि टीचर अगर कोई क्लास ले रहा है तो उस टीचर का फीडबैक क्या आ रहा है, तो वो फीडबैक फॉर्म आपके थ्रू हम भरवाएंगे बच्चों से ताकि हमें टीचर की इफेक्टिवनेस का पता लगे कि वो सिलेबस कवर कर रहा है नहीं कर रहा है, डाउट क्लियर कर रहा है नहीं कर रहा है, या थ्योरी का लेवल जो कवर होना चाहिए वो कवर कर रहा है नहीं कर रहा है। तो ये सारे पॉइंट्स जो है फीडबैक फॉर्म के थ्रू बच्चों को दिए जाएंगे और टाइम टू टाइम हम उस फीडबैक फॉर्म को भरवा के आपके साथ शेयर करेंगे और टीचर्स को भी गाइड करेंगे। अगर कहीं पर उनकी कोई प्रॉब्लम आ रही है, कोई शिकायत आ रही है तो वो उनके साथ कन्वे की जाएगी और उनको बताया जाएगा कि इसे दूर कीजिए, ठीक है, नहीं तो हम जो है टीचर का रिप्लेसमेंट भी उस केस में करेंगे। ये सपोर्ट आपको मिलेगा हमारी ओर से साल भर के लिए।
तो बच्चों का फीडबैक बहुत ज़रूरी है, वो साथ में लेंगे। ऑप्शनल हमने रखा हुआ है कि अगर आप हमारे एक्सपर्ट्स की विजिट अपने स्कूल या इंस्टीट्यूट में चाहते हैं तो वो जो है तीन महीने या चार महीने में हर, अगर आप चाहते हैं कि बच्चों को मोटिवेट करने के लिए हमारे एक्सपर्ट वहाँ पे आए तो ये ऑप्शनल है, ये आप जो है डिमांड कर सकते हैं और हम हमारे फैकल्टी को विजिट करवा सकते हैं। इस प्रोग्राम के बारे में अधिक जानकारी के लिए आप मुझे इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं, ठीक है, eight two zero nine nine one six three six five, या हमें मेल लिख सकते हैं support at Nucleon plus dot com पे। हमारे बारे में अधिक जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट पे विजिट कर सकते हैं Nucleon I I T JEE Kota dot com. तो इस प्रोग्राम में जितनी भी आपकी जितनी भी सिरदर्दी है एक कोचिंग को सेटअप करने की और कोचिंग को रन करने की, वो सब हमारे इस कंसल्टेंसी प्रोग्राम में कवर होगी। और IITian मेंटर्स होंगे आपके कोचिंग के, जिनका काम होगा पूरी तरीके से उसको मैनेज करना। यानी स्कूल का काम होगा सिर्फ टीचर्स को हायर करना, उन्हें पे करना, लेकिन उसके अलावा जितना भी ए से लेके जेड तक का जितना भी करिकुलम है, मॉनिटरिंग है, वो सब हमारे द्वारा की जाएगी। तो इस प्रोग्राम के बारे में अधिक जानकारी के लिए आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।